हेलो दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का welcome है। दोस्तों, Flight और ट्रेवल्स को लेकर कुछ जरूरी अपडेट है, उस पर बात करते हैं। तो जो पहली अपडेट है वो एयर इंडिया की तरफ से आई है। एयर इंडिया भारत के दो शहरों से श्रीलंका के लिए Flight ऑपरेट करने जा रही है। ये Flight दिल्ली से होगी और चेन्नई से होगी। दिल्ली से कोलंबो के लिए हफ्ते में दो दिन Flight ऑपरेट होगी। इसके अलावा चेन्नई से कोलंबो के लिए हफ्ते में तीन दिन Flight ऑपरेट होगी। अभी जो भी लोग इंडिया से जा सकते हैं वो फुली वैक्सीनेटेड भी जा सकते हैं। अगर फुली वैक्सीनेटेड नहीं है तो भी वो लोग जा सकते हैं। अगर आप फुली वैक्सीनेटेड हैं तब आपको होटल में क्वारंटीन नहीं करना पड़ेगा, लेकिन अगर आप फुली वैक्सीनेटेड नहीं है तो आपको होटल में क्वारंटीन करना पड़ेगा। इसके अलावा दोस्तों, श्रीलंका ने आ, इंडिया की कोविशील्ड को भी अप्रूवल दिया हुआ है और कोवैक्सीन को भी अप्रूवल दिया हुआ है। इंडिया से अभी आ, जो टूरिस्ट वीजा होल्डर है वो ट्रेवल कर सकते हैं। इसके अलावा रेसिडेंस वीजा वाले भी ट्रेवल कर सकते हैं। ड्यूल सिटीजनशिप वालों को एयर इंडिया की Flight में ट्रेवल करने के लिए इजाजत होगी। इसके अलावा श्रीलंका के जो सिटीजन है वो लोग भी ट्रेवल कर सकते हैं। तो अगस्त महीने से ही श्रीलंका ने अपने इंटरनेशनल बॉर्डर को ओपन कर दिया था टूरिस्ट के लिए। तो अब एयर इंडिया ने दिल्ली से और चेन्नई से Flight ऑपरेट करने का फैसला किया है। दिल्ली से हफ्ते में दो दिन Flight ऑपरेट होगी। इसके अलावा चेन्नई से तीन दिन Flight ऑपरेट होगी। दोनों तरह के वैक्सीन अप्रूव्ड श्रीलंका ने किए हुए हैं, इंडिया की कोविशील्ड को भी और कोवैक्सीन को भी। बहरहाल ये जो फ्लाइटें होंगी ये एयर बबल एग्रीमेंट के तहत ही फ्लाइटें होंगी, क्योंकि नॉर्मल कमर्शियल Flight पर भारत ने पाबंदी लगाई हुई है 30 नवंबर तक। 23 मार्च को 2020 में नॉर्मल कमर्शियल internationalflight पर पाबंदी लगाई गई थी। उसके बाद से ही फ्लाइटों पर अभी पाबंदी का सिलसिला जारी है। जो भी फ्लाइटें चल रही हैं वो एयर बबल एग्रीमेंट के तहत चल रही हैं। इसके अलावा वंदे भारत मिशन के तहत फ्लाइटें ऑपरेट हो रही हैं। अगली अपडेट दोस्तों सिंगापुर को लेकर है। तो सिंगापुर के बारे में आप सबको अच्छी खबर तो पहले ही मिल चुकी है कि सिंगापुर की गवर्नमेंट ने वीटीएलएस यानी वैक्सीनेटेड ट्रेवल लेंस के तहत इंडिया, इंडोनेशिया, इसके अलावा सऊदी अरबिया, कतर और यूएई को भी जोड़ दिया है। इंडिया के लोग 29 नवंबर से सिंगापुर के लिए ट्रेवल कर सकते हैं बिना क्वारंटीन के, अगर वो फुली वैक्सीनेटेड हैं तो। तो इसी से जुड़ी हुई एक और अच्छी खबर आ चुकी है। सिंगापुर एयरलाइंस ने अपनी Flight को रिज्यूम कर दिया है कोलकाता से सिंगापुर के लिए। तो लॉकडाउन के बाद ये सिंगापुर एयरलाइंस पहली एयरलाइंस है जिसने कोलकाता से सिंगापुर के लिए अपनी फ्लाइटों को रिज्यूम कर दिया है। ये फ्लाइटें 29 नवंबर से ऑपरेट होना शुरू हो जाएंगी। तो बहरहाल दोस्तों, सिंगापुर वालों के लिए अच्छी खबर है। जो लोग सिंगापुर इंडिया से जाना चाहते हैं उनके लिए सिंगापुर एयरलाइंस भी अपनी Flight को रिज्यूम करने जा रही है 29 नवंबर से। तो अब आप सिंगापुर के लिए आराम से ट्रेवल करिए अगर आप फुली वैक्सीनेटेड हैं तो। अगली अपडेट दोस्तों इंडिया यूएई Flight को लेकर है। तो दो खबर है इंडिया यूएई Flight को लेकर। एक अपडेट जो आई है वो एयर अरबिया की तरफ से आई है। यूएई की लो कास्ट एयरलाइंस है एयर अरबिया। एयर अरबिया ने दिल्ली और अबू धाबी के दरमियान Direct Flight शुरू करने का फैसला किया है। ये फ्लाइटें हफ्ते में चार दिन ऑपरेट होंगी। ये जो भी Flight होगी दिल्ली और अबू धाबी के दरमियान, ये फ्लाइटें डायरेक्ट होंगी। ये फ्लाइटें 24 नवंबर से शुरू होने जा रही हैं। तो काफ़ी लंबे अरसे से इसका इंतजार था कि एयर अरबिया भी दिल्ली और अबू धाबी के दरमियान Direct फ्लाइटें शुरू करें। तो 24 नवंबर से एयर अरबिया भी अपनी फ्लाइटें शुरू करने जा रही है दिल्ली और अबू धाबी के दरमियान। ये लो कास्ट एयरलाइंस है दोस्तों और इसके टिकट सस्ते होते हैं। एयर अरबिया के टिकट आमतौर पर काफ़ी सस्ते होते हैं। तो बहरहाल 24 नवंबर से ये फ्लाइटें शुरू होने जा रही हैं। एक और अपडेट दोस्तों इसी सिलसिले से पुणे और दुबई के दरमियान भी स्पाइस जेट अपनी Direct Flight शुरू करने जा रहा है। ये फ्लाइटें अभी तारीख नहीं बताई गई हैं, लेकिन जल्द कहा गया है कि ये फ्लाइटें जल्द शुरू होंगी पुणे और दुबई के दरमियान जो स्पाइस जेट फ्लाइटें शुरू करेंगी। इसके अलावा कई और एयरलाइंस भी पुणे और दुबई के दरमियान Flight शुरू करने के बारे में सोच रही है। अगली अपडेट दोस्तों भारत में नॉर्मल कमर्शियल internationalflight को लेकर है। तो भारत ने अभी नॉर्मल कमर्शियल internationalflight पर 30 नवंबर तक पाबंदी लगाई हुई है। इसके संबंध में भारत के सिविल एविएशन मिनिस्टर ज्योतिरादित्य सिंधिया की तरफ से एक बार फिर बयान आया है। उन्होंने कहा है कि हम हालात की समीक्षा कर रहे हैं, सारे बिंदुओं पर गौर कर रहे हैं, सारे पहलुओं को देख रहे हैं कि क्या नॉर्मल कमर्शियल internationalflighटें अभी खोली जा सकती हैं या नहीं खोली जा सकती हैं। उन्होंने इसके साथ में जोड़ा है कि जिस तरीके से रूस और इसके अलावा यूरोप के अन्य हिस्सों में कोरोना की अभी महामारी चल रही है, बीमारी चल रही है, उसको देखते हुए इसमें अभी डिले हो सकता है और लेट भी हो सकता है, देरी भी हो सकती है। उन्होंने कहा है कि हम नहीं चाहते कि जिस तरीके से गर्मियों में कोरोना की महामारी भारत में लौटी थी उस तरीके की कोई अनहोनी हो, इसलिए हम फूक फूक कर कदम रख रहे हैं और सारे बिंदुओं पर विचार करने के बाद ही इस पर फैसला लिया जाएगा कि क्या अभी नॉर्मल internationalflighटें खोली जा सकती हैं या नहीं खोली जा सकती हैं। तो बहरहाल दोस्तों ये ज्योतिरादित्य सिंधिया की तरफ से कहा गया है कि हम सारे बिंदुओं को, सारे पहलुओं को, सारे मुद्दों को देख रहे हैं Flight को लेकर, जो नॉर्मल कमर्शियल फ्लाइटों पर पाबंदी है उसके बारे में। तो बहरहाल दोस्तों ये आज की कुछ अपडेट थी, आगे कोई और अपडेट होगी तो वो आप तक पहुंचाई जाएगी। इसके लिए आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं, जिससे हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।